Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे National Stock Exchange की, क्योंकि SEBI यानी कि Securities Exchange Board of India ने NSE और इनकी Former Chief Chitra Ramkrishna और कुछ अन्य लोगों पर penalty लगाई है। तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो Securities and Exchange Board of India यानी कि SEBI ने National Stock Exchange of India और इसके दो पुराने managing director, chief executive Chitra Ramakrishna, Ravi Narain और कुछ अन्य लोगों के ऊपर penalty impose की है। और ये जो penalty है वो governance इशू जैसे कि chief strategic officer की जो appointment की गई थी 2013 में उसके चलते लगाई गई है। और इसके अलावा Chitra Ramkrishna के ऊपर आरोप है कि इन्होंने एक unknown person के साथ confidential information शेयर की है। और SEBI ने 3 करोड़ की penalty लगाई है Chitra Ramkrishna पे, 2 करोड़ की penalty लगाई गई है Ravi Narain पे, और इसके अलावा 2 करोड़ की penalty लगाई गई है NSE और आनंद सुब्रमण्यम पे। आनंद सुब्रमण्यम जो कि पहले चीफ स्ट्रेटेजिक एडवाइजर थे कंपनी में, जिनको कि बाद में रीडेजिग्नेट किया गया as a group operating officer, और इसके बाद ये एमडी और सीईओ के एडवाइजर थे 2015 से लेकर के 2016 के पीरियड में। और अब अगर बात की जाए कि भाई सुब्रमण्यन की appointment को लेकर के क्या governance इशू पाए गए हैं, तो SEBI ने अपने ऑर्डर में बोला है कि इनको दिसंबर 2015 से नवंबर 2016 के बीच में सुब्रमण्यम की जो appointment थी उसको लेकर के कुछ governance इशू की कंप्लेंट मिली थी, जिसके बाद इन्होंने इस मुद्दे की जांच की और ये जो जांच है वो सुब्रमण्यम की ज्वाइनिंग से शुरू की गई थी। और SEBI ने अपने फाइनल ऑर्डर में बोला है कि इन्होंने अपनी जांच में पाया है कि जो सुब्रमण्यन को कॉम्पनसेशन ऑफर की गई थी वो किसी भी और कंसल्टेंट को उस पीरियड में जो कॉम्पनसेशन ऑफर की गई थी उससे बहुत ज्यादा थी, और इनको कोई भी रेलेवेंट एक्सपीरियंस भी नहीं था इस पोजीशन का, उसके बाद भी इनको बहुत ज्यादा कॉम्पनसेशन ऑफर की गई थी। इसके अलावा इस पोजीशन के लिए जब इंटरव्यू लिया गया था तो सुब्रमण्यम इकलौते कैंडिडेट थे, यानी कि किसी और कैंडिडेट को इसमें बुलाया नहीं गया था इंटरव्यू में। और अगर इनकी कॉम्पनसेशन की बात की जाए तो NSE से NSE को ज्वाइन करने से पहले जो इनकी लास्ट ड्रॉन सैलरी थी वो 15 लाख पर एनम की थी, लेकिन इनको NSE में एज ए कंसल्टेंट यानी कि वो फुल टाइम एम्प्लॉय भी नहीं थे, एज ए कंसल्टेंट इनको 1 करोड़ अड़सठ लाख रुपए की एनुअल कॉम्पनसेशन ऑफर की गई थी। और ये जो कॉम्पनसेशन है किसी भी फुल टाइम एम्प्लॉय से ज्यादा थी जिनको कि इंडस्ट्री का बहुत ज्यादा रेलेवेंट एक्सपीरियंस था।
और इनिशियली तो इनको एक करोड़ अड़सठ लाख रुपए की कॉम्पनसेशन ऑफर की ही गई थी। इसके बाद जो इनके अप्रेजल थे, यानी कि जो सैलरी इंक्रीज थे, वो भी इरेशनल थे, यानी कि बहुत ज्यादा डिस्पैरिटी थी। जो दूसरे लोगों के सैलरी इंक्रीज थे उससे बहुत ज्यादा इनको सैलरी इंक्रीज दिए गए थे। और इसके अलावा जो प्री एम्प्लॉयमेंट डॉक्यूमेंट होते हैं, जैसे कि educational qualification certificate, experience certificate, ये आपको जब भी आप जॉब ज्वाइन करते हैं तो आपको एचआर को सबमिट करने पड़ते हैं। लेकिन सुब्रमण्यम ने ये सर्टिफिकेट भी एचआर को, जो NSE की एचआर थी, उसको सबमिट नहीं किए थे। तो रेगुलेटर ने इन सभी बातों के चलते फाइनली कंक्लूड किया है कि जो सुब्रमण्यम की अपॉइंटमेंट थी वो आर्बिट्रेरी यानी कि बेतुकी थी और वो NSE की पॉलिसी के हिसाब से नहीं थी। और रेगुलेटर ने बोला है कि जो Chitra Ramkrishna है वो इम्पार्शियलिटी के साथ एक्ट करने में फेल हुई हैं और उन्होंने अपनी पावर को मिसयूज किया है सुब्रमण्यन की अपॉइंटमेंट में। इसके अलावा SEBI ने अपने ऑर्डर में Chitra Ramkrishna के द्वारा एक unknown व्यक्ति के साथ confidential information शेयर करने का भी आरोप लगाया है। और इस unknown व्यक्ति को Chitra Ramkrishna शिरोमणि कह के बुलाती थी और उनका कहना था कि ये व्यक्ति Himalaya में रहता है और स्पिरिचुअल फोर्स है और कहीं पे भी प्रकट हो सकते हैं बिना फिजिकल बॉडी के। तो इनके ऊपर जो आरोप है कि इन्होंने confidential information शेयर की थी, जैसे कि NSE का पांच साल का projection plan, financial data, dividend ratio, business plans, board meeting का एजेंडा और यहां तक कि इनसे कंसल्ट किया जाता था एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस अप्रेजल को लेकर के भी। हालांकि Chitra Ramkrishna को NSE से 2016 में निकाल दिया गया था क्योंकि इनके ऊपर एल्गो ट्रेडिंग स्कैम और जो सुब्रमण्यन की अपॉइंटमेंट है उसमें अपनी पावर को मिसयूज करने का आरोप था। लेकिन इनकी जो भी 44 करोड़ के ड्यूज थे, सैलरी और पेंडिंग ड्यूज, वो इनको पे कर दिए गए थे जब इनको निकाला गया था। और SEBI ने अपनी जांच में ये रिवील किया है कि Ramkrishna इस योगी के साथ लगातार कम्युनिकेट कर रही थी, जिनको कि वो शिरोमणि बुलाती थी। लगभग 20 साल से ये आपस में मेल पे एक्सचेंज, मेल पे बातें कर रहे थे। और इसी unknown व्यक्ति या Himalayan yogi ने ही सुब्रमण्यम की जो अपॉइंटमेंट है उसके लिए गाइड किया था Chitra Ramkrishna को। और market regulator का फाइनली कहना है कि भाई कोई ऐसी एक्सेप्शन नहीं है रेगुलेशन में जो कि आपको अलाउ करें कि आप confidential information शेयर कर सकते हैं, चाहे वो स्पिरिचुअल फोर्स ही क्यों ना हो। तो इसके चलते इनके ऊपर penalty लगाई गई है। और इस रिपोर्ट में फाइनली कंक्लूड किया गया है कि बहुत सारे रेगुलेशन और लॉज का NSE में ब्रीचिंग हुई है। और इन्होंने बताया है कि जो नोटिसी नंबर वन Ramkrishna है और सुब्रमण्यम, ये दोनों ही उस unknown व्यक्ति के टच में थे काफी सालों से। और ये और प्रूव करता है कि जो भी सुब्रमण्यन की अपॉइंटमेंट है या उनको जो डेलीगेशन ऑफ पावर किया गया है, उनकी कॉम्पनसेशन इंक्रीज कराई गई है, वो सभी बेतुकी थी और कोई जो ये unknown व्यक्ति है वो गाइड कर रहे थे। और इसके पीछे के जो कारण थे वो सिर्फ वो नहीं थे कि उनकी एबिलिटी थी, ये सब गलत तरीके से किया जा रहा था।
और आप यहाँ पे सुब्रमण्यन की सैलरी देख सकते हैं, एक करोड़ अड़सठ लाख की इनको शुरू में सैलरी ऑफर की गई थी जब इनकी अपॉइंटमेंट हुई थी, और इसके बाद इनको लगातार बहुत बड़े-बड़े इनको जंप मिले, जैसे कि 2014 में इनको दो करोड़ एक लाख सैलरी हो गई, फिर दो करोड़ बत्तीस लाख, और जो सोलह चार दो हजार पंद्रह को इनकी सैलरी रिवाइज की गई थी उस टाइम इनकी जो सैलरी थी वो तीन करोड़ सड़सठ लाख हो गई थी। और अब अगर बात की जाए फाइनल ऑर्डर की, तो SEBI ने ये ऑर्डर पास किया है कि जो National Stock Exchange है उनको दो करोड़ की penalty देनी पड़ेगी। इसके अलावा वो अगले छह महीने तक इस ऑर्डर के कोई भी नया प्रोडक्ट लॉन्च नहीं कर सकते। और Chitra Ramkrishna और आनंद सुब्रमण्यम को बैन कर दिया गया है किसी भी मार्केट एक्टिविटी से, यानी कि वो शेयर मार्केट में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते और ना ही कोई SEBI रजिस्टर्ड इंटरमीडिएट के साथ डील कर सकते हैं इस ऑर्डर के तीन साल के पीरियड में। इसके अलावा SEBI ने ये भी NSE को डायरेक्ट किया है कि भाई जो एक्सेस लीव एनकैशमेंट है एक करोड़ चौवन लाख का और डेफर्ड बोनस है दो करोड़ तिरासी लाख का, उसको फोरफीट कर लिया जाए जो कि एक्सचेंज ने रिटेन कर लिया था, और इस पैसे को इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड ट्रस्ट में छह दिन के अंदर जमा कराया जाए। इसके अलावा जो दो करोड़ की penalty है वो आ, कुछ और लोग Ravi Narain पे भी लगाई गई है और छह लाख की penalty एक और एसोसिएट पे लगाई गई है NSE में जो कि उस टाइम पे अवेलेबल थे। इसके अलावा SEBI ने बोला है कि जो penalty का अमाउंट है ये पैंतालीस दिन के अंदर अंदर डिपॉजिट हो जाना चाहिए इस ऑर्डर की रिसीविंग के बाद। और अब अगर बात की जाए कि भाई NSE का तो आईपीओ आने वाला था, और जो कि ये माना जा रहा है कि ये सेकंड मोस्ट अवेटेड आईपीओ हो सकता है LIC के बाद, तो उसमें लेटेस्ट क्या अपडेट है? तो उसमें लेटेस्ट अपडेट ये है कि NSE अपने फाइनल जो वर्डिक्ट आना है सिक्योरिटीज एंड अपीलेट ट्रिब्यूनल यानी कि सैट के द्वारा एल्गो ट्रेडिंग केस में, उसकी वेट कर रहा है। और ये एल्गो ट्रेडिंग केस क्या है, इसको अगर आप समझना चाहते हैं तो NSE पे पहले मैंने एक वीडियो बनाया है, वहां पे डिटेल में एक्सप्लेन किया है। बट क्विकली अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें you know NSE ने कुछ ब्रोकर्स को अपनी फैसिलिटी में एक्सेस दिया था जहां पे उनको एल्गो ट्रेड के लिए स्पीडी डेटा एक्सेस मिल रहा था, तो इनके ऊपर वो आरोप है जिसका कि फाइनल वर्डिक्ट आने वाला है। और जो SEBI का कहना है कि भाई ये NSE IPO पे जो फाइनल कॉल तब लेंगे जबकि गवर्नमेंट फाइनल कर देती है कि भाई जो इनके SEBI के जो चेयरमैन है अजय त्यागी, उनकी एक्सटेंशन का क्या होने वाला है। गवर्नमेंट जो है आने वाले एक से दो वीक में SEBI चेयरमैन की जो एक्सटेंशन है उसके ऊपर डिसीजन लेने वाली है। और सोर्सेस का कहना है कि जो करंट जो लीडरशिप है SEBI की, यानी कि अजय त्यागी एंड टीम, वो फेवर में है कि भाई NSE के आईपीओ को गो अहेड दे दिया जाए जैसे ही सैट का वर्डिक्ट आता है। हालांकि SEBI और एन, या NSE सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच करेंगे अगर इनके फेवर में वर्डिक्ट नहीं आता है सैट का। इसके अलावा NSE ने रिवील किया है कि इन्होंने कॉन्सेंट एप्लीकेशन SEBI के साथ फाइल की है। कॉन्सेंट एप्लीकेशन मतलब कि इन्होंने सेटलमेंट की ऑफर दी है, जो ट्रेडिंग एक्सेस पॉइंट का एक्सेस इन्होंने दिया था कुछ ब्रोकर को, उसके चलते। और ऐसा माना जा रहा है कि एक्सचेंज को, NSE को कई करोड़ों रुपया इसमें देना पड़ सकता है SEBI को, अगर इवन SEBI इस सेटलमेंट ऑफर को एक्सेप्ट भी करता है तो। और NSE का कहना है कि इन्होंने अभी इस जो भी इनको बड़ी penalty लग सकती है इस केस में, उसको अभी इन्होंने बैलेंस शीट पे नहीं लिया है, क्योंकि इनका कहना है कि अभी तक जो मैटर है वो एसपी के SEBI के साथ पेंडिंग है, तो अभी उसका रिलायबल एस्टिमेट नहीं लगाया जा सकता कि कितना बड़ा इनको ऑब्लिगेशन आ सकता है, तो इसलिए इन्होंने अभी तक कोई इसका प्रोविजन नहीं बनाया है। और इसके अलावा अगर इनके थर्ड क्वार्टर यानी कि दिसंबर क्वार्टर के प्रॉफिट की बात की जाए तो बहुत ही अच्छे नंबर आए हैं। इनका जो दिसंबर क्वार्टर का प्रॉफिट है वो 1348 करोड़ रुपए रहा है, और अगर इसको दिसंबर 2020 वाले क्वार्टर से कंपेयर करें तो वहां पे इनको 208 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, तो इनको पांच टाइम से भी ज्यादा प्रॉफिट हुआ है। और अगर इनके नाइन मंथ्स यानी कि अप्रैल से दिसंबर 2021 के बीच का प्रॉफिट देखा जाए तो वो 3618 करोड़ हो चुका है, और पिछले पूरे फाइनेंशियल ईयर में इनको 3600 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। तो इनके प्रॉफिट डेफिनेटली बहुत अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि NSE और BSE दोनों के ही प्रॉफिट्स में काफी अच्छी जंप देखी जा रही है, क्योंकि पीछे इक्विटी मार्केट में बहुत ज्यादा नए नए ट्रेडर्स आए हैं, जिसकी वजह से इनको काफी फायदा हुआ है। तो ऐसा लगता है कि NSE के आईपीओ में शायद अभी भी कुछ अड़चने हैं, जैसे कि सैट का ऑर्डर क्या आता है, इसके अलावा SEBI के जो चेयरमैन हैं उनका एक्सटेंशन किया जाता है नहीं, और इसके अलावा जो SEBI का लेटेस्ट ऑर्डर आया है penalty का, इसका कोई प्रभाव पड़ता है इनके आईपीओ पे नहीं, तो ये आने वाले टाइम में देखना होगा। इससे रिलेटेड अगर कोई भी अपडेट होगी तो मैं उसके ऊपर वीडियो बनाकर आपको इन्फॉर्म करूंगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.